Hello friends, Madhav Keshav channel में आपका स्वागत है। Kanha ji के लिए ये बेस बनाएंगे, हैवी बेस बनाएंगे। तो मैंने ये सिंपल तरीके से नेट में बेस बनाया है बुकरम लगाकर। एक मैंने छोटी साइज़ में बुकरम काटा है और एक बड़ी साइज़ में बुकरम काट के तैयार किया। फ्रेंड्स, video बनाना अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ये बेस बनाना अच्छा लगे तो लाइक भी करें। तो ये बेस बनाना देखते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ सिंपल तरीके से मैंने ये बेस बनाकर तैयार किया है। ये देखिए, बेस बनाने बनाने के लिए मैंने ये बुकरम लिया है। बुकरम की लंबाई भी मैंने नौ इंच की रखी है और चौड़ाई भी मैंने नौ इंच की ही रखी है। बिना प्रेस वाला बुकरम लिया है मैंने ये। तो मैंने इसको फोल्ड किया है, चार फोल्ड में मैंने इसको कर दिया है। पाँच नंबर Laddu Gopal के लिए यहाँ पर देखिए, ये मैंने साढ़े चार इंची पर निशान लगाया है, तो नौ इंची का मैंने ये घेर बनाया है। नौ इंची का मैंने ये घेर बनाया है। नौ इंची का ही रख सकते हैं आप, दस इंची का भी रख सकते हैं, अपने हिसाब से रख सकते हैं, छोटा बड़ा जो भी हो। ये मैंने नौ इंची पर निशान लगाकर साढ़े चार इंची के चार फोल्ड से निशान लगाकर मैंने ये निशान मिला दिए हैं। यहाँ कमर देखेंगे तो कमर किसी Laddu Gopal की बड़ी होती है, किसी की छोटी होती है। तो मैंने ये पाँच इंची पर लिए है। पाँच इंची का मैंने चार फोल्ड में किया है। इंची टेप को चार फोल्ड में करने के बाद ये देखिए यहाँ पर मेरा निशान आ रहा है, एक पॉइंट दो पर आ रहा है। तो ये एक पॉइंट दो चार फोल्ड पर मैंने ये बुकरम को फोल्ड किया है। और ये देखिए यहाँ से हम इस तरह से रखेंगे, एक पॉइंट दो पर निशान लगाएंगे, एक इंची दो पर ये निशान इस तरह से निशान लगाएंगे तो एकदम सिंपल अच्छे से ये यहाँ से गोलाई आएगी और नाप का भी हमें पता चलेगा। तो ये देखिए एक इंची से कम में आता है, इस तरह से नापेंगे तो। वैसे हम लेते हैं तो एक इंची पर ये निशान आता है, एक इंची पर निशान लगाते हैं तो ये बड़ा हो जाता है, कभी कभी छोटा हो जाता है थोड़े में लेते हैं तो। तो इस तरह से हम निशान लगाएंगे ना तो ये ना बड़ा रहेगा और ना छोटा रहेगा। चार फोल्ड में हमें ये इंची टेप को रखकर और इस तरह से पूरा फिक्स लेंगे, छोटा बड़ा। तो इस तरह से ये देखिए गोलाई लगा ली है मैंने।
पूरा फिक्स फिक्स निशान आ रहे हैं यहाँ से। और इस ऐसे मैंने ये गोलाई ली है और गोलाई लेकर यहाँ से कटिंग करेंगे। तो ना बड़ा आएगा और ना ही छोटा आएगा, एकदम फिक्स फिक्स नाप पर आएगा। चाहे लड्डू गोपाल की छः की कमर हो या फिर बड़ी कमर हो, छोटी कमर हो, जितने छोटी साइज़ के लड्डू गोपाल हैं उसी के नाप से हम ये कमर कट कर सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर कमर कट कर दी है। ये बिना प्रेस वाला बुकरम है तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लगाकर, अस्तर लगाकर यहाँ दो फोल्ड में मैंने यह अस्तर किया है और यहाँ से सिलाई लगाएंगे। एक सिलाई यहाँ लगाएंगे। ये सिलाई मैंने लगा दी है। चारों तरफ से इस कपड़े को मैं बुकरम के अकॉर्डिंग ही कट करूँगी। ये देखिए मैंने बुकरम के अकॉर्डिंग कट कर दिया है और यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। बीच का फैब्रिक है, इसको भी कट कर देंगे। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने इस तरह से कट किया है। छोटे छोटे निशान लगाएंगे अंदर की तरफ से। यहाँ छोटे छोटे निशान लगाकर इसको पलट देंगे। फ्रेंड्स ये पलटने का ये है कि प्रेस नहीं करनी पड़ती है और एक साथ ही हमारे दोनों तरफ से ये फैब्रिक आ जाता है। ये देखिए इस तरह से आगे भी आएगा और ये पीछे भी आ जाएगा। यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। यहाँ पर भी अब हम सिलाई एक लगा लेंगे। तो हमें प्रेस नहीं करनी पड़ेगी और डबल दोनों तरफ से यह अस्तर आ जाएगा। बुकरम के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर सिलाई लगाकर यहाँ कट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर मेरा साढ़े तीन इंची पर ये बुकरम की लंबाई आ रही है, बेस की लंबाई। तो मैंने ये साढ़े चार इंची पर नेट काट के तैयार किया है। एक इंची मैंने एक्स्ट्रा काट कर तैयार किया है। यहाँ से डबल करेंगे और ये निशान लगाकर कट करेंगे और यहाँ टिश्यू रिबन से हमें इसको भी लॉक कर देंगे पहले ही। यहाँ सिलाई लगाएंगे दोनों तरफ से। इससे पहले ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर इस तरह से सलवटें डालेंगे।
पहले ऊपर की तरफ से सलवटें डालना शुरू करेंगे, यहाँ रखेंगे और यहाँ रख कर इस तरह से सारे में ऊपर की तरफ से ही सलवटें डाल के तैयार करेंगे, नीचे से सलवटें नहीं डालेंगे। ये देखिए मैंने ऊपर से ही सलवटें डाली है। अभी इसको टिश्यू रिबन से लॉक कर दिया है। एक सिलाई हम ये नेट के ऊपर लगाएंगे और नेट के ऊपर लगाकर ये एक्स्ट्रा नेट बचा हुआ है इसको हम कट कर देंगे। और ये देखिए इस तरह से ये लेस लगाकर इसको भी कवर कर देंगे। यहाँ पर हम नेफा लगाएंगे तो नेफा लगाने के लिए मैंने ये अस्तर का ही फैब्रिक लिया है और ये अस्तर का फैब्रिक लेकर इस तरह से मैंने सिलाई लगाई है। सिलाई लगाकर यहाँ से हम डोरी लगाएंगे तो ये डोरी लगाकर यहाँ सिलाई कर देंगे। एकदम फिनिशिंग के साथ में ये बेस बनकर तैयार है। ये देखिए इतना सुंदर एकदम सिंपल तरीके से मैंने ये बेस बताया है। इसी तरह से मैं बड़े इसी नाप का छोटा बुकरम काट कर भी तैयार करूँगी। ये मैंने बड़ा बुकरम काटा है और ये मैंने छोटा बुकरम काट के तैयार किया है। इसी नाप का मैंने ये बुकरम काटा है और मैंने ये कपड़ा फैब्रिक लगाकर तैयार कर दिया है। इसी तरह से ये देखिए यहाँ पर मैंने ढाई इंची का ये बुकरम काटा है तो यहाँ चार इंची पर मैंने ये नेट काट कर तैयार की है। यहाँ पर भी इसी तरह से सिलाई लगाएंगे ये सलवटें डाल के। ये मैंने बड़ा नेट काट के इसलिए तैयार किया है कि हमें यहाँ से एक्स्ट्रा जितना बड़ा हमें चाहिए उतना बड़ा ही ये नेट लगाया है मैंने। इसी तरह से पहले लगाया, इसी तरह से मैंने ये नेट लगाकर तैयार किया है। ये देखिए इसी फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे, एक सिलाई। ये देखिए एक, एक सिलाई मैंने यहाँ लगा दी है और ये टिश्यू रिबन से यहाँ से लॉक करेंगे दोनों तरफ से। इसी तरह से ये लॉक करके हेवी बेस बनाएंगे। सिंपल बेस बनाना ही बता बता रही हूँ फ्रेंड्स यहाँ पर, तो मैं इसको हैवी तो मैं बाद में करूँगी। ये मैंने प्लेन से भी सिंपल हैवी बेस सिंपल बेस बनाया है। इसी टिश्यू रिबन से ये यहाँ पर नेफा लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पर डोरी लगाकर मैंने ये बेस भी बनाकर तैयार कर दिया है, इसी नाप का है। तो ये नेट कट नहीं करेंगे, दोनों एक सिंपल बनाए हैं एकदम आसान तरीके से। यहाँ पर बूटी लगाओ और बूटी लगाकर हैवी बनाओ अपनी इच्छा अनुसार। फ्रेंड्स video बना।